Welcome to ssc preparation. अगर आप भी 2022 में होने वाली एनटीटी भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं, आप अप्लाई करना चाहते हैं इस एनटीटी भर्ती में, तो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एनटीटी के नए ड्राफ्ट के बारे में, जो कि शिक्षा विभाग को अभी-अभी भेजा गया है। तो क्या नई बातें हैं इस एनटीटी के ड्राफ्ट में? क्या एक साल और दो साल के डिप्लोमा को लेकर बातें की गई, कितनी सैलरी सुनिश्चित की गई, कितनी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं और कौन से डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स इस एनटीटी भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले चैनल के ऊपर अगर आप नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलती रहे। Himachal Pradesh के सरकारी स्कूलों में भर्ती किए जाएंगे प्री nursery teacher और बड़ी बात की आउटसोर्स के आधार पर होगी ये भर्ती और ये सुझाव प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से आए ड्राफ्ट में दिया गया है। टोटल कितनी वैकेंसीज भरी जाएंगी? तो समग्र शिक्षा अभियान की प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड से मिली मंजूरी के मुताबिक चार हज़ार सात सौ सत्तासी प्री nursery teacher जो हैं वो नियुक्त किए जाएंगे। कौन कौन से डिप्लोमा वाले लोग अप्लाई कर सकेंगे? तो आप लोग देख रहे हैं कि जिन लोगों ने डीएलएड की है, जिन लोगों ने एनटीटी की है और जिन लोगों ने डीईसीई की है, वही लोग जो हैं वो पात्र होंगे इस एनटीटी भर्ती के लिए। सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन क्या रहेगा? तो 70% जो वैकेंसीज़ हैं वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगी और 30% जो वैकेंसीज़ हैं उनमें जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं उनको सीनियरिटी के आधार पर नियुक्ति दी जाएगी। और इस ड्राफ्ट में ये भी स्पष्ट कर दिया गया है कि जिन लोगों ने एक साल का डिप्लोमा कर रखा है उन लोगों को फ़िलहाल इस भर्ती में हिस्सा लेने का मौका नहीं मिलेगा। सिर्फ NCTE certified दो साल का डिप्लोमा ही वैलिड होगा। दो साल के डिप्लोमा वाले लोग ही इस भर्ती प्रक्रिया में भाग ले पाएंगे। अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि लेटेस्ट जॉब नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलती रहे। जानकारी आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वो भी कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर पूछिएगा। Thanks for watching.